एक भारतीय जवान का बहुत सम्मान किया जाना चाहिए। जवान देश की रक्षा के लिए, नागरिकों को सुरक्षित रखने के लिए घंटों खड़े रहते हैं। भारतीय जवान भारत पाकिस्तान सीमा पर तैनात होते हैं, भारत चीन सीमा पर तैनात होते हैं, जम्मू Kashmir में भी जवान तैनात रहते हैं। उनमें से कई अपनी पत्नियों और परिवारों से दूर रह रहे हैं। मैं उनकी कड़ी मेहनत को सलाम और सम्मान करता हूँ। हाल ही में एक घटना वायरल हुई और सभी ने इसे खूब शेयर किया। सेना के जवान Havildar Prabhakaran वर्तमान में Kashmir में तैनात है और उनका परिवार Tamil Nadu के Thiruvannamalai जिले में रहने वाला है। जवान का video social media पर वायरल हो गया। video में उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, कृपया मेरी पत्नी और परिवार की रक्षा करें, कृपया उन्हें सुरक्षित रखें। video में वह एक कागज पकड़े हुए भी नजर आ रहे हैं। Prabhakaran ने कहा कि उनकी पत्नी कीर्ति को 120 लोगों ने पीटा था। मेरी पत्नी को अर्धनग्न कर दिया गया और बेरहमी से पीटा गया। उस पर हमला कर धमकाया गया। वह बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। घटना उनकी पत्नी की दुकान पर हुई है। Prabhakaran अपनी पत्नी के लिए काफ़ी चिंतित हैं और इस वजह से उन्होंने video शेयर किया। उन्होंने पुलिस अधीक्षक को भी जांच की मांग को लेकर एक याचिका भेजी थी। जवान ने कहा कि क्योंकि वह जम्मू Kashmir में है इसलिए उसका परिवार की सुरक्षा के लिए कोई नहीं है। उसने मदद के लिए अनुरोध किया। सेना के एक सेवानिवृत्त अधिकारी कर्नल एन त्यागराजन द्वारा ट्वीट पर साझा किए जाने के बाद जवान का video social media पर वायरल हो गया। इस घटना के बारे में जानकर भारतीय हैरान रह गए। हालांकि Tamil Nadu पुलिस ने दावे का खंडन किया और कहा कि Prabhakaran की पत्नी के साथ कभी मारपीट नहीं की गई। कितना विरोधाभासी है। Prabhakaran ने कहा था कि उसकी पत्नी को 120 लोगों ने पीटा था। जवान की पत्नी ने कहा, मुझ पर 40 से ज्यादा लोगों ने हमला किया। उन्होंने मुझे अपशब्द कहे और अश्लील भाषा का इस्तेमाल किया। कहानियां जुड़ती नहीं हैं। पुलिस अब जांच कर रही है। पुलिस ने बताया कि कीर्ति की दुकान रेणुगंबल मंदिर के परिसर में बनी है। दुकान को Prabhakaran के ससुर सेल्वामूर्ति को कुमार नाम के एक व्यक्ति द्वारा पाँच साल की अवधि के लिए साढ़े नौ लाख रुपए में पट्टे पर दी गई थी।
कीर्ति दुकान पर काम कर रही थी। कुमार के मरने के बाद उसका बेटा रामू दुकान वापस चाहता था, इसलिए वह पैसे वापस करने के लिए तैयार हो गया और 10 फरवरी 2023 को एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। हालाँकि रामू ने दावा किया कि सेल्वामूर्ति पैसे लेने के लिए सहमत नहीं था। सेल्वामूर्ति के पुत्र जीवा और उदय ने रामू पर आक्रमण किया। जीवा ने कथित तौर पर चाकू से रामू का सिर फाड़ दिया। पुलिस ने कहा कि आसपास के लोग रामू के समर्थन में आ गए, जिससे एक बड़ी लड़ाई हुई, जिसमें दुकान में रखा सामान बाहर फेंक दिया गया। पुलिस ने कहा है कि Prabhakaran निराधार टिप्पणी कर रहा है। पुलिस ने दावा किया कि कीर्ति और उसकी मां दुकान में थी। कीर्ति के साथ कभी कोई मारपीट नहीं की गई। Prabhakaran की पत्नी ने खुद को अस्पताल में भर्ती करवाया। हालाँकि जवान का कहना है कि उसकी पत्नी को गंभीर चोटें आई है, लेकिन पुलिस अधिकारियों के अनुसार ये सच नहीं है। Prabhakaran ने सख्त कार्रवाई की मांग की है, जबकि पुलिस का कहना है कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं था। पुलिस ने दोनों की तहरीर पर दोनों पक्षों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। Prabhakaran के अतिशयोक्ति के बावजूद उन्होंने कीर्ति को सुरक्षा प्रदान की है। दुकान में तोड़फोड़ करने के आरोप में रामू और हरिप्रसाद को गिरफ्तार किया गया है। प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है और पूछताछ की जाएगी। सेना ने कहा कि देश की रक्षा के लिए सैनिक अपने परिवार से दूर रहते हैं, लेकिन उनके परिवारों को पूरी तरह से नज़रअंदाज किया जाता है और उनकी पत्नियों को परेशानी होती रहती है। पुलिस ने कहा कि दोनों पक्षों की शिकायतों की जांच की जाएगी।